कभी कभी सुनाता हूं मैं कता हूं मैं कि जब राम जी रावण को मार करके लोट करके आये तो जनक जी ने पत्र लिखा पत्र लिख करके भेजा राम जी अपनी सभा में बैटे थे सारी बानर सेना बैटी थी जामवंत जी बोले भगवन आपकी ससुराल से पत्र आया है राम जी बोले पढ़के सुनाओं क्या भेजा है ससूर जी ने लिखे तो उसमें जनक जी ने लिखा था हमको बड़ी प्रसन्यता है कि आप सकुषल वापस आ गए है चौदय वर्ष बड़ा श्रम आपने सहा होगा आपने लंका पर विजय प्राप्तिकी उसकी भूरी भूरी आप को शुवकामना है आदी सब लिखी थी और नीचे लिखा था जनक पुर वासियों की बड़ी इच्छा है कि चौदय वर्ष तो होई गए हैं आपको वन गए और ब्या के बाद भी लाली जानकी और आपका यहां आगमन हुआ नहीं हमारी प्रार्थना है कि आप चारों के साथ और अपनी समस्त बानर सेना के साथ कुछ दिन आराम करने के लिए जनक पुर आ जाईए हम आपकी सेवा करेंगे महराज जैसे ये बात सुनी बंदर तो चलने लगे सारे बंदर ना चलने लगे बोले भड़िया हुआ लंका से ठके आरे आए आएं विलकुल आराम न बातिदारी होगी. जाम्वन्त जी जी जब पत्र सुनाए तो राम जी बूले देखो हम जनक पुर जैंगे चारों भई जाएंगे हमारी पतनिया भी जाएंगी और दो चार लोग उन्मान जी ई, जाम्वन्त जी आदे कुछ तरेष्ट बानर संच चल देंगे बाकी पूरी बानर सेना को हम नहीं लेके जाएंगे बानर सब रोने लगे क्यों हमको क्यों नहीं ले जाओ बोले भया हमारी ससुराल है ससुराल में नाक बचाने जाया जाता कटवाने नहीं तुम लोग तो किसी से भी छीन के खा जाते किसी पे भी चड़ जाते ओ किसी के भी घर में गुश जाते हो कहीं भी कुछ भी कर देते हो और वह हमाई से समराल है महाँ के अगर तुमने कुछ ऐसा अनुचित कृत्त किया हमाई तुना की कट जाएगी कि में जब बोले ठीक है राम जी जब मरने थे प्राण त्याग करना था तो हमको आगे खुड़ो कर दिया और जब मालपुआ मिलने वाले तो बानर यहीं रहो कि ठीक है कोई बात नहीं देख लिया बानर बड़े उदास हो गए लेकिन राम जी तो लीला कर रहे थे सब बानरों ने अति व्रद्ध जामबंत जी को गेर लिया बोले सुनो हमको जनकपुर लेके चलो हम भी मालपुआ खाएंगे हम भी अपनी सेवा करवाएंगे महां पर जामबंत जी बोले तुमारी आदतों की वज़े से नहीं ले जा रहे हैं तुम बन के बन उजाड देते हो किसी मैदान में घुश जाओ उसको तहसनेस कर देते हो किसी के भी सामिकरी उठा के भाग जाते हो यह सब तुमारा स्वभाव है इसलिए बिचारे मना कर रहे हैं र राम जी के पास जाकर के सब बानरों की बात कहकर के जामवंत जी बोले प्रभू मैं जिम्मेवारी लेता हूं एक भी बानर कुछ भी गलत नहीं करेगा राम जी बोले प्रमाण क्या है बोले प्रमाण ये कि जो मैं करूंगा वो ये लोग करेंगे राम जी बोले करके को ड़ी मिलने साथ इठें उसके तुरक बेड़ जैंगे लुए अगर उसे चलो कि तो हमेसे चलेंगे विलकुल हम चलेंगे हम रहा श tickets जायंगे हम फिक रहेंगे हम तो भारा सांस चोड़ेंगे लेंगे तभी जब जब जैंगे रहें आपको राम जी बोले तो ठीक है फिर चलो अब महराज रत सजाए गए और चारों बहुएं और चारों भीया विराजमान हुए हनुमान जी जामवंद जी अंगत जी आदी आदी सब बानर और पीछे बानर बिल्कुल ऐसे चल रहे हैं जैसे 26 जनवरी की परेड होती है एक हम आगे चल रहे हैं एक साथ हाथ आगे चल रहे हैं जामवंद जी मूड खुजा रहे हैं तो सारे बानर मूड खुजा रहे हैं जामवंद जी कमर खुजा में तो सारे बानर खुजा में जामवंद जी को खांसी आजा तो जबर्जस्ति खांसे हैं सब राम जी बड़े प्रसंद हो रहे हैं देखकर के बुलिजे बड़ी आए जनकपुर पहुँचे जनकपुर में जैसे ही पहुँचे अटारियों पर सक्या खड़ी ती पुष्प वर्शा कर रही हैं और महराज मालाएं लेकर के खड़ियें सुन्दर आर्ती के थाल सजाए हैं और पूरे जनकपुर में राम जी से ज़्यादा प्रसंसा उनकी सेना की हो उल भाईया ऐसे बानर नहीं देखे और राम जी जामवंत जी सब बानरों के कुर्ता और सिल्वा के ले गए थे उपर से कुर्ता बुर्ता पहन करके बिल्कुल सीधी छाती करके सब चल रहे थे कहीं कोई सेव खाता दिख जाता तो बानर का स्वभावे चीन लेता है पर यहाँ सेव खा रहे हैं बानरों के सामने लेकिन बानर नहीं उनको देख भी रहे सीधे चलना है बिल्कुल जाममंति जी जो कहेंगे वो ही कनना है जनक जी ने स्वागत किया सारे बानर बिल्कुल सभा में बैठे एक सुई गेर दो तो उसकी आवाज आ जाए बिल्कुल हलचल नहीं हो रही है सब बानर बिल्कुल एक टक बैठे हुए है जनक जी कहने लगे बुले निश्चित ही लग रहा है कि रामण को मारने वाली प्रजा आई है यहां पर कितना शिष्टा चार राम जी बुले जी बिल्कुल ऐसे ही है हमारे भोले भाले बानर हैं सारे महराज अब बारताबाद में होगी पहले प्रशादी पाली जाए मुल जी अब बानर तो भाई आप कभी पेड़ पर चड़के खाते हैं एक दूसरे से चीन के खाने वाले लेकिन आज बानरों के आगे पट्टा लगाए गए चोकियां लगाई गई है आसन धरे गए थालि पूरियां रखी है अब एक-एक सामिक्री आ रही है कड़ी आवे दाल आवे सबजी आवे पूड़ी आवे गुलाब जामुन आवे रजगुल्ला हमें लेकिन बानर थाली की और नहीं देख रहे हैं सब जामवंद जी की और देख रहे हैं वो यह जो करेंगे वो ही करना है सब सामिक्री आ गई फल आए तो फलों में सेव आए अमरूद आए आम आए सब सामिक्री रखे गई हैं जनक जी ने हाथ जोड़ करके सबसे का प्रारम भी कीजिए प्रशाद पाईए लेकिन बानर नहीं बिलकुल भी जामवंद जी को दो जामवंद जी ने पहले जल हाथ आप में लिया थाली के चारों और गुमा करके महराज अनपूर्णे सदापूर्णे कहने लगे सब बानर भी आथ में जल लेकर के गुमा रहें पी रहें जनक जी कहें वा भाईया ये बानर हैं देखो इनको देखने के लिए भीड लगी ये बानरों के सिस्टाचार को इतन जामवंत जी ने सबसे पहले आम उठाया आम ही प्रिय था उनका आम को गुमा के देखा वो लिए बढ़िया वाला मीठा आम है अब जामवंत जी भाईया नेका ताकतवर नहीं थे जामवंत जी इतने बलवान थे इतने बलवान थे कि राम जी जब रामण को मार के लोटके जब बापस आ गए तो एक दिन जामवंत जी अपने हतेली खुजा रहे थे तो राम जी बोले क्या हो गया बोले कि भगवन मेरी हाथ के खुजली शांत नहीं हुई बोले क्यों बोले मेरे समान बलवान पूरे राम रामण युद्ध में दो ही थे एक तो रामण और दूसर कुम्ब करन और दोनों को आप दोनों भाईयाओं ने मार दिया मेरी तो आत के खुजली ठीक ही नहीं हुई है इतने बलवान थे जामवंत जी अब बिचारा चोटा सा आम पकड़कर जामवंत जी ने जैसी दबाया सो उसकी गुठली उछल गई है जैसे ही गुठली उचली सारे बानरों ने भी आम उठाके सबने दवाए वो ले गुठली उचलनी ही चाहिए और जैसे ही सबने आम पकड़के दवाए सब की गुठली उचली जामवंत जी की गुठली उचली जामवंत जी बोले मेरे हाथ से रामण नकल के नहीं भाग सकता गुठली की इतनी मजाल भाग गई और पकड़ने के लिए जैसे ही जामवंत जी उचले जामवंत जी के उचलते ही बानर वो ले आक्रमन अब खुल गये हैं महराज कूद पड़ो सवरे और लिए महराज बानर एक दूसरे पर कूदने लगे किसी की कड़ी लेके भाग रहे हैं किसी की दाल लेके भाग रहे हैं जनक जी की थाली में से पूड़ी लेके भाग गये बानर सबरे पूरे जनक जी के महल में कड़ी, खीर, दाल, आदियों से पूरा लेपन कर दिया पूरे सभा का राम जी नीची नजर करके बैठे थे जनक जी बोले लग रहा है कि रामण को मारने वाली सेना है राम जी बोले अब छमा करें पता जी बानर हैं अपना स्वभाव कैसे छोड़ सकते हैं जनक जी को लगा कि राम जी को बहुत संकोच हो गया है तो जनक जी ने तुरन्त राम जी को हिर्दे से लगा लिया परण्तु सबसे ज़्यादा संकोच तो जमवंत जी रहा था जमवंत जी बोलने लगे सारे करे कराई पर पानी फेड़ दिया अरे ये क्या गुठली उचह लगे, सबरी उचह लगे तब राम जी को बड़ी मंदी नजरों से जामवंत जी ने देखा छमा मांगते हुए लेकिन जब राम जी को देखा तो राम जी जनक जी के हिर्दे से लगे हुए थे और जनक जी के नित्रों से आसू गिर रहे थे वो द्रिश्य देखकर के जामवंद जी के चित्त में आया कि ऐसा सौभग मुझे कब मिलेगा कि मेरे भी जमाई राम जी जैसे हो और मैं अपने चित्त से उनको लगा करके प्रेमाश्रू बहाँ हूँ ये हिर्दय का भाव जैसे ही प्रकट हुआ अंदर से आत्म गलानी हो रही थी कि मेरी विज़े से सब बिगड़ गया राम जी जामवंद जी के चित्त की बात समझ गये तुरंत आसन से उठकर के आये और जामवंद जी से बोले हम आपके चित्त की बात समझ गये हैं आप आत्म गलानी मत करो हम आपसे बहुत प्रसन्न हैं और आपको वचन देते हैं आपके हिर्दय का मनो भाव हम द्वापर योग में पुर्ण करेंगे और आज उसी द्वापर योग में द्वारी का धीश कृष्ण पधारे और जामबंत जी के पुत्री जामबती के साथ में विवाह किया बोलो जामबती रमन भगवाने के दूसरा बया जामबती जी के साथ